नमस्कार जैहिन तो आद देखना शुरू कर चुके हैं भारत दर्शन का बारवा एपिसोड जो की अब तक का सबसे अच्छा और रहस्यमई एपिसोड होने वाला है रहस्यमई क्योंकि आज हम पहुँच चुके हैं औरंगावाज जिले के सुप्रिस्द एलोरा केवस में स्तित कैलासनार टेंपल में दुनिया की सबसे रहस्यमई जगाओं और सबसे ज़्यादा प्रिष्ण खड़े करने वाला ये मंदिर की कला कहानी और टेक्नीक्स इतनी सुन्द हैं जो की आपको दंग कर देंगी दरसल ये मंदिर इसलिए खास है क्योंकि ये मंदिर किसी पत्थर को जोड़ कर नहीं बलकि एक अकेले सिंगल पहाड और वो भी उपर से नीचे काट कर बनाया गया है जो की बहुत ही मुश्किल काम होता है जो टेक्नीक्स आज अपलब्ध है वो भी इस काम को करने में मुश्किल प्राप्त करती है तो आप खुश सोच सकते हैं कि उस समय के लोगों ने इस काम को इतनी आसानी से कैसे किया होगा इसमें एक और इंट्रेस्टिंग बात है कि आर्गिलोजिस्ट का मानना है कि इस मंदिर को बनाने के लिए लगबग चार लाट टन पत्थर को इस पहार से काटा गया होगा और इसमें उन्होंने लगबग 18 साल का समय बताया इसको कम्प्लीट होने बन चार लाट टन 18 साल में यानि व्यक्ति हर साल में 22,000 टन हर दिन में 60 टन और हर घंटे में अगर 5 टन निकालेगा 12 घंटे काम करने के बाद तब जाके 18 साल में 4 लाट टन पत्थर इस पहार से निकाला गया होगा जो कि असंभव सा प्रतीत होता है इसका एक कारण हो सकता है कि शायद इसमें लाखों की संख्या में मजदूर लगाए गए हो इसमें एक तिल्चस्प बात और है कि इस मंदिर के नीचे एक सुरंग या गुफा जाती है जहां आम आदमियों का जाना मना है और आर्किलोजिस्ट का मानना है कि शायद ये गुफा की रहस्में चीज या नगर की तरफ ले जाती हो और तो और पहाड काटने के बाद भी इस मंदिर की ये सुन्दर नकासी इसको और खास और सुन्दर बनाती है परंतु आज तक आर्केलोजिस्ट इस मंदिर को बनाने की सही तारीक को पता नहीं लगा पाए क्योंकि ये मंदिर किसी अन्य पत्थर नहीं बल्कि एक पहाड को काट कर बनाया गया है जो कि लाखो साल पुराना भी हो सकता है परंतु आज के एपिसोड की सबसे खास और रहस्मई बात कि अगर आज के कंप्यूटर्स और पुरी टेकनोलजी मिला कर भी काम किया जाए तो इस मंदिर को नहीं बनाया जा सकता और इतने विशाल और बड़े मंदिर का निर्मार उनी पुराने टूल्स के साथ करना तो नामुम्किन साबित होता है तो फिर किसने बनाया होगा ये मंदिर दरसल कई साइन्टिस्ट और आर्गिलोजिस्ट का मानना है कि ये मंदिर एलियन प्रवर्ती के द्वारा बनाया गया होगा क्यूंकि ऐसे मनुमेंट कोई इंसान बनाएगा और वो भी इतने सालों पहले ये असंभव सा प्रतीत होता है हिंदू देवता भगवान शिव का ये मंदिर को बनाने का श्रे शिल्पकार विश्व कर्मा को भी दिया जाता है क्यूंकि विश्व कर्मा ही देवों के सारे महल मंदिरों का निर्मान करते थे और खास बात ये है कि धूत और अंजेब ने भी एक बार इस मंदिर को पूरी तरह नश्ट करने के लिए अपने हजार सैनिकों को बेजा था जो कि तीन साल तक इसको तोड़ते रहे परन्तु फिर भी कुछ जादा नहीं बिगाड़ पाए तो आज हमें माल लेना चाहिए कि भारत की शिल्पकरा और हिंदू देवी देवताओं के धरोगरों में कितने रहस्त और कहानिया चुपी हैं क्योंकि आज हम अनभक्ती नहीं कह रहे पूरी दुनिया का ये मानना पढ़ेगा कि हिंदू और हिंद की सिल्पकला और टेकनोलोजी के तोड आज की टेकनोलोजी के पास भी नहीं है तो आप हमें कमेंट में जैहिन लिखकर जरूर बताएं कि आपको कैसा लगा ये मंदिर और आपकी क्या राय है इस मंदिर के बारे में तो इसी के साथ इस वीडियो में बस इतना ही वीडियो को शेयर, वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले धन्यवाद